हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप सभी का Taramadhu Diaries में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मेरा दिल थोड़ा सा दुखी है। क्यों है, क्या हुआ, सारी जानकारी दूँगी आपको। बट उससे पहले आप तारा मधु की रसोई के चैनल पर जो आज मैंने वीडियो पोस्ट की है वो जरूर देखिएगा। वहां तो मैं बहुत ज्यादा बोल नहीं सकती क्योंकि वहां पर मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं वो रेसिपी और केक की डेकोरेशन या कुछ बेकिंग से रिलेटेड सीखने आते हैं। बट यहाँ मैं आपसे अपनी दिल की बात कह पाती हूँ, कुछ अपने आप लाइव आकर के अगर सिखाना चाहती हूँ, कुछ बताना चाहती हूँ, जितने भी मेरे होम बेकर्स हैं या जितने भी मेरे यूट्यूबर्स हैं उनके साथ मैं शेयर करती हूँ, क्योंकि मैं एक बेकिंग के काम से जुड़ी हूँ और मेरे बहुत सारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर मोस्टली बेकिंग से ही जुड़े हुए हैं। तो ऐसी सिचुएशन अगर आपके साथ आ जाए तो कैसे डील किया जाता है, और अगर आप ऐसी प्रॉब्लम में फंस जाएं तो अपनी गलती को एक्सेप्ट करना या दूसरे के ऊपर चढ़ना कितना गलत हो सकता है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हुआ कुछ ऐसे कि मैं अपने घर के किचन के दोपहर के काम को करके बैठी थी। दोपहर के बज रहे थे एक या डेढ़ बज रहा होगा। मैंने मुझ पर एक मेरा जो व्हाट्सएप बिजनेस नंबर है उस मेरे चैनल पर सबसे पहले एक कमेंट आया कि हाय मैम, आपका मुझे नंबर नहीं मिल रहा है, मुझे cakeorder करना है। तो तुरंत मैंने जब कमेंट देखा तो मैंने उनको अपना नंबर दिया, अपना बिजनेस नंबर, और विद इन फाइव मिनट्स मुझे एक मैसेज आ गया। तो जिन्होंने मुझे मैसेज किया था पहले मेरे चैनल पर, उनका नाम है शाहिदा जिया जी और ये रहती हैं कोलकाता में। तो इन्होंने मुझे बोला कि मुझे केक का order करना है गुवाहाटी के लिए, मैं कोलकाता में रहती हूँ। तो मैंने बोला आप कोलकाता में हैं और आप केक का order कर रही हैं गुवाहाटी के लिए? बोली हाँ, मेरी बेटी वहां रहती है और उनकी मैरिज एनिवर्सरी है एटीन्थ, तो आपसे मैं उनको एक सरप्राइज केक देना चाहती हूँ। और मैंने आपके चैनल पर देखा हुआ है कि पहले पेमेंट करना चाहिए, अदरवाइज फेक वगैरह होता है, तो मैं सारी पेमेंट आपको कर दूंगी, बट आप एक अच्छा सा केक बना दीजिए। तो मैंने बोला ठीक है, कब चाहिए आपको केक? बोली शाम को सात बजे। मैंने बोला अरे आप थोड़ा पहले बोलती बोलती बस थोड़ा गलती हो गया, लेट हो गया, तो हो, हो पाएगा? तो मैंने कहा हो तो पाएगा, मैं कभी किसी order को मना नहीं करती, थोड़ा बहुत लेट हो जाए वो भी समझ रही थी, बट मुझे तभी लगना था। तो देखिए एक इंसिडेंस मेरे साथ हो चुका है जिसमें एक लेडी ने मुझे, एक लड़की ने मुझे केक का order दिया था किसी के कहने पर, पता नहीं कहने पर या ना कहने पर, या वो क्या चाहती थी, और मुझसे उसने केक आधा मतलब पूरी प्रिपरेशन ऑलमोस्ट करा ली थी और फिर बाद में बोला मुझे किसी ने कहा था करने के लिए या जो भी उसका दिमाग था। बट उस दिन के उस लेसन से मैंने खुद को ये सबक लिया था और औरों को भी दिया था कि जब तक कोई आपको हाफ पेमेंट स्टार्टिंग में ना दे दे, आप cakeorder एक्सेप्ट ना करें, क्योंकि आजकल बहुत फेक पर्सन घूम रहे हैं, इस तरीके से फ्रॉड करते रहते हैं। तो लेकिन उस लेडी से मैं जब बात कर रही थी ना, वो बहुत ही मुझे फ्रेंडली लग रही थी कि आप अपना नंबर दे दीजिए, मैं अभी आपको आधा पेमेंट क्या पूरा ही पेमेंट दे देती हूँ, बट आप काम शुरू कर दीजिए। तो मैं तो बिल्कुल काम शुरू नहीं कर रही थी क्योंकि मैं डरी हुई थी पहले से ही।
बट फिर उन्होंने बोला, मुझे बोला कि आपके नंबर पे पैसे नहीं जा रहे हैं, मैं अपने हस्बैंड को बोल रही हूँ, वो बैंक जाके कर देंगे, तो आप अपना बैंक का कुछ दे दीजिए डिटेल। जब उन्होंने ऐसी बातें की और मेरे घर में भी मैं स्पीकर पर सुन रही थी, तो मैंने अपने बच्चे से पूछा कि तुमको क्या लगता है ये लेडी फेक है या क्या है? तो बोली पता नहीं मम्मा आजकल दुनिया में क्या होता है। हस्बैंड थे नहीं मेरे आफ्टरनून में, क्योंकि वो आए नहीं थे अपने ऑफिस से। फिर मैंने सोचा क्या किया जाए, अगर ये रियल है तो मैं लेट हो जाऊंगी और अगर गड़बड़ हो गई तो मेरा ये जो order है वो बिगड़ जाएगा। केक था उनका एक केजी का, टू टायर का, जिसमें उन्होंने पाइनएप्पल और चॉकलेट फ्लेवर की डिमांड की थी। तो क्या किया जाए, तो मैंने सोचा चलो धीरे धीरे आगे बढ़ती हूँ। बीच बीच में उनके कॉल भी आ रहे थे मेरे बिजनेस नंबर पर कि जा रहे हैं अभी आपको थोड़ी देर में पैसा आ जाएगा। तो मुझे लगा इतना जब कोई बोल रहा है तो शायद हो ही गई, और कभी कभी दिल की आवाज भी सुन लेनी चाहिए। और मुझे लगा कि ये ट्रस्ट वर्दी पर्सन है, तो मैंने अपना वीडियो स्टार्ट कर दिया, मतलब अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी, क्योंकि मैं एक यूट्यूबर हूँ तो मुझे शूट भी करना होता है। तो मैंने अपना ट्राइपॉड वगैरह लगा करके केक प्रीमिक्स में ऑयल फ्लेवर वगैरह डाल दिया। अब मैं वेट कर रही हूँ कि बस उनका मैसेज आ जाए कि पेमेंट हो गई, तब मैं पानी या दूध डालूंगी, क्योंकि अभी ऑयल भी डाला है ना तो भी कोई बात नहीं, मैं फ्रिज में रख सकती हूँ। उनका मैसेज नहीं आया, बट मैं अब चीज लगा के आगे बढ़ गई थी, तो मैंने कहा अब जो भी हो देखा जाएगा। मैंने पानी डाल दिया अपने रिस्क पर, ये नहीं कि अब क्या होगा, मैंने अपनी रिस्क पर उसमें पानी वानी डाल करके बैटर बना लिया, केक स्पॉन्ज बनने रख दिया। जब मेरे केक स्पॉन्ज बन गए, मतलब ऑलमोस्ट जितना उन्होंने कहा था कि मैं इतने समय तक आपको पैसे दूंगी, उसके एक दो घंटा उनको लग गया, क्योंकि जाने आने में भी टाइम लगता है, कोलकाता से वो दे रही थी। फिर उन्होंने मुझे मैसेज किया कि केक का order था ग्यारह सौ रुपए का, तो उन्होंने मुझे बोला कि एक हजार मैंने देखिए भेज दिए, सौ रुपया जा नहीं रहा था तो मैं कल कर दूंगी। तो जब बस वो आ गया तो मुझे लगा कि भाई ये वो चीज नहीं है, चलिए वो तो ये था ही नहीं फ्रॉड केस, यहाँ पर तो कहानी कुछ और ही हो गई। तो मैंने अपना केक बनाना स्टार्ट कर दिया फटा, मैंने अपना लंच, मतलब मैं खा नहीं पाई थी, बच्चों को देख करके मैं काम में लग गई थी। मैंने अपना खाना चार बजे खाया, जब मैंने अपने केक की थोड़ी क्रम कोटिंग करके उसको सेट होने रखा, चार बजे मैंने खाना खाया। मतलब आप सोच सकते हैं इस मैसेज के बाद दो, डेढ़ दो बजे की कॉल के बाद अगर सात बजे आपको टू टायर एनिवर्सरी केक देना हो, खाना भी बीच में खाना हो, तो थोड़ी मुसीबत हो जाती है। तो वो सारे काम निपटा निपटो के मैंने अपना काम किया, पांच साढ़े पांच तक मैंने उसको फ्री कर दिया। अब मुझे वो केक डिलीवर भी करना था और मेरे घर से जहां पर मुझे केक डिलीवर करना था वो थी तीस से पैंतीस किलोमीटर जगह। तो मैं जिनसे अपना केक डिलीवर करवाती हूँ वो भैया बाइक पर लेके जाते हैं, बाइक पर या फिर अगर टू टायर थ्री टायर है तो, या बहुत बड़ा हैवी केक है तो फिर कुछ और व्यवस्था मैं करती हूँ। बट ये वन के जी का केक था और मैंने उनसे पूछा तो बोले नहीं आराम से चला जाएगा, बहुत ज्यादा हैवी भी नहीं था, ऊपर का टायर जो था साइड में आप उसकी पिक्चर देख सकते हैं। ये केक मैंने उनको बनाया था, उनके लिए बनाया था। तो मैंने अच्छे से पैक कर दिया। इवन मैंने डबल बॉक्स लगाया, मतलब एक बॉक्स के अंदर केक रखा, फिर उसके ऊपर एक दूसरा बॉक्स भी दिया, जैसे कि आपने देखा होगा मैं वीडियोस में दिखाती हूँ, मैं डबल बॉक्सिंग करके देती हूँ सो that cake को कोई हार्म ना हो और वो आराम से चला जाए। तो केक चला गया आ, उनका कॉल आया बीच में कि केक रूबी जी अभी तक नहीं पहुँचा है। वो ऐसी बोलती है रूबी जी केक अभी तक नहीं पहुँचा है। तो मैंने बोला मैंने साढ़े पांच बजे निकाल दिया था, ट्रैफिक है इस समय, ऑफिस वगैरह छूटता है। बोले को चलिए कोई बात नहीं, पहुंच जाएगा। तो साढ़े सात पौने आठ तक, क्योंकि ट्रैफिक बहुत था उस दिन, वो पहुंचा केक। अच्छा, मेरे भैया ने उन लोगों को दिया जि, जिनके यहाँ गए थे। बहुत मुश्किल से भैया पूछे पहुंचे। गूगल मैप्स पर एक भैया चला रहा है, पीछे एक भैया बैठा है, मोबाइल में रास्ता भी देखना होता है, लोकेशन देखनी होती है, और क्योंकि वो लोग भी नए हैं, हम लोग सब पोस्टिंग के थ्रू नए हो जाते हैं, तो हमें बहुत ज्यादा जगह पता नहीं होती, प्लस नए नए एड्रेस होते हैं तो हर रोजाना का पता नहीं होता। तो इस तरीके से फ्रेंड्स वो केक का order जब वो देने लगे तो वो बोले मैडम आप चेक कर लीजिए केक ठीक ठाक है। तो बोली नहीं नहीं सब ठीक है, उन्होंने नहीं देखा और वो घर चले गए। और मैं भी अपने घर में मस्त हो गई अपने काम से। मैं खाने के बाद थोड़ी वॉक करने जाती हूँ, तो हस्बैंड के संग वॉक करने गई थी। तो जब वापस आई और अपना मोबाइल देखा तो उसमें उनके मैसेजेस, केक की बुरी हाल, केक ऐसा मैंने जो दिया था, केक का जो बोर्ड था वो यहाँ है, और मतलब पूरी हॉरिबल कंडीशन, आप उसकी साइड में फोटोज वगैरह दे सकते हैं। उन्होंने वीडियो भी भेजी है, वो भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। मतलब मैं पहचान ही नहीं पाई ये मेरा केक है। तुरंत मैंने आ, उनके वॉइस मैसेजेस पढ़े, उनको थोड़ा गुस्सा भी आ रहा था, रूबी जी मैंने तो अपनी बेटी के लिए सरप्राइज के लिए भेजा था, आपने तो आपसे मतलब ये क्या हो गया, मेरा तो पूरा प्लान खराब हो गया। और बच्चे भी बोल रहे हैं, वो उनकी नानी थी, ये क्या केक भेजा है आपने, मतलब बहुत डिस्टर्बेंस सा हो गया, बहुत अच्छा नहीं लगा। तो जब मैंने ये मैसेज पढ़ा मुझे बहुत गंदा लगा। मैंने कहा यार इतनी मेहनत की, इतना टाइम से बनाया और मैं लगी रही, और ये केक को क्या हुआ। तो अभी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तो सीधा मैंने अपने भैया को कॉल किया, जो कि अभी रास्ते में ही थे, वो पहुंचे भी नहीं थे, नौ बज रहा था रात के, और वो अभी तक आ भी नहीं पाए थे, साढ़े पांच के गए हुए, इतना दूर था रास्ता, और मतलब जो भी था वो रास्ते में थे। फिर मैंने उनसे पूछा भैया क्या हुआ, बोला मैम कुछ नहीं। मैंने कहा भैया केक तो पूरा टूट गया, गिर गया। तो बोले नहीं मैम हमने तो केक बिल्कुल बहुत अच्छे से उनको दिया है। मैंने कहा नहीं भैया देखो फोटो देखो, आप बाइक रोकिए पहले मेरी बात सुनिए, फोटो देखिए। तो बोले नहीं मैम ऐसे तो नहीं हो सकता, उन्होंने ठीक से नहीं खोला होगा। मैंने कहा नहीं भैया उन्होंने वीडियो भेजा है, बॉक्स तो उन्होंने बहुत अच्छे से खोला है, क्या गड़बड़ हुई है? बोला मैम जो रास्ता था इस बार गूगल मैप्स पे जो हमने देखा वो शायद हमने गलत देख लिया, गाँव में से होता हुआ रास्ता था, तो बाइक पर दचियां वचियां धौची वौची स्पीड ब्रेकर पर लगते लगते शायद ये केक हिल गया है, क्योंकि डबल बॉक्स थे तो मैम मुझे अंदाजा भी नहीं हुआ कि ये क्या है, तो केक शायद लुढ़क गया। तो भैया समझ गए थे कि हाँ ये शायद रास्ते में गिरा है मैम, अगर वहां से नहीं हुआ तो ये रास्ते में मुझसे मतलब ऐसे हो गया और हमें पता ही नहीं है, हम, हम अभी भी ऐसे ही लेके बैठे हुए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स वो केक का जब मुझे पूरा वाकया पता लगा तो मैंने तुरंत उन्हें कॉल किया। मैंने कहा माफ कीजिए शाहिदा जिया जी, आज मेरी वजह से आपकी बेटी का सेलिब्रेशन में खलल पड़ गई, अभी हम क्या कर सकते हैं बताइए। भैया को नया रास्ता नहीं पता था, मतलब वो नए थे और उनसे ये प्रॉब्लम हो गई। तो अभी मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैंने तो अपनी पूरी मेहनत की, बट क्योंकि वो भैया भी मैंने ही भेजे हैं तो अब गलती मैं अपनी एक्सेप्ट करती हूँ।
आप मुझे बोलिए, मैं तुरंत अभी किसी शॉप से या तो आपको केक पहुँचा देती हूँ, क्योंकि अभी मैं बनाकर तो भेज नहीं पाऊँगी क्योंकि एनिवर्सरी आपकी बेटी की आज है। तो आप मुझे बताइए क्या कर सकती हूँ, मैं आपको पूरा रिफंड कर देती हूँ। आपने जो मुझे एक हज़ार रुपया था मैं पूरा आपको रिफंड भी कर देती हूँ। और बताइए मैं क्या कर सकती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बात होती है एक होम बेकर और एक आ, मतलब जिसके घर हमने केक भेजा है कस्टमर की, वहाँ पर। अभी यही लेडी अगर मेरे को बोलती है कि कैसा तुमने केक भेजा है, तुम्हारी वजह से मेरी बेटी का ओकेजन खराब हो गया, ये वो फलाना ढिमकाना कुछ भी कहती, तो शायद मैं भी इधर आकर गर्म हो जाती कि भाई ऐसा क्यों कह रहे हो, आ, ये तो हो जाता है, ऐसा कुछ मतलब थोड़ा मन मुटाव सा होता। लेकिन जब मैंने ये बात उनके आगे रखी कि आप बोलिए, मैं हर तरीके का आपको करने के लिए रेडी हूँ, ट्रस्ट मैंने अपना दिखाया, मैंने अपनी गलती एक्सेप्ट की, तो उधर से भी कैसा रेस्पॉन्स आया, उन्होंने बोला नहीं नहीं रूबी जी ऐसा हो जाता है, हम इंसान ही हैं, गलती आपसे भी होती है हमसे भी होती है, आपने भी तो मेरे ट्रस्ट पर केक बनाना स्टार्ट किया जबकि मैंने आपको पेमेंट नहीं की थी, और जबकि दस दिन पहले ही आपके संग एक फ्रॉड वाला केस हुआ है, कोई बात नहीं, ऐसा होता है, आ, पैसा वैसा लौटाने की कोई जरूरत नहीं है, कोई बात नहीं, जो हो गया सो हो गया। अभी देखिए मेरी बेटी ने उसी केक को अगले दिन आ, ये देखिए कैसा बना करके रूप दिया है, तो वो फोटो भी मैं दिखा रही हूँ कि बेटी शायद बेकिंग से रिलेटेड काम करती है, तो उसने ठीक ठाक किया कि मेरी नानी ने केक भिजवाया है तो हम लोग एंजॉय करेंगे। हालाँकि उन्होंने अपना सेलिब्रेशन कैसे किया वो मैं नहीं जानती, हो सकता है इसी केक के साथ किया हो या कुछ और मंगाया हो, वो मैं नहीं जानती, बट मुझे अच्छा नहीं लगा। तुरंत मैंने फिर थोड़ी देर बाद शांत मन से बैठ के कि कैसे इसको मैं भरपाई करूं, क्या करूं। और आप भी बताइएगा फ्रेंड्स, ऐसी स्टेज पर आप क्या करते, जो मैंने किया वो मैंने ठीक किया या गलत किया। मैंने क्या सोचा कि इनको मैं बोलती हूँ कि कल मैं दोबारा आपको केक भिजवाऊंगी, मेरी वजह से जो सेलिब्रेशन में खलल हो गई उसको तो मैं अब उस दिन की तो पूरी नहीं कर सकती, बट मैं अपना केक का टेस्ट और जो मेरे से जो मेरे हमारी वजह से जो गड़बड़ हुई है उसको ठीक करने के लिए मैं अपनी तरफ से केक देना चाहूँगी। तो वो बोली कोई बात नहीं रूबी जी आप रहने दीजिए। मैंने कहा नहीं नहीं, चाहे मैं छोटा या बड़ा जैसा भी। तो बोले ठीक है, अगर आपका इतना मन है तो आप एक छोटा आधा केजी का केक जरूर भिजवा दीजिए। तो मैंने बोला जी बिल्कुल, कल आपको बिल्कुल टाइमली चार या पांच बजे के बीच वो मैं केक पहुंचा दूंगी। और अगले नेक्स्ट दिन मैंने फिर से केक बनाया फ्रेंड्स, पूरी शिद्दत जैसे मैं बनाती हूँ बिल्कुल वैसे ही। साइड में आप उसकी पिक देख सकते हैं। उन्होंने बोला क्योंकि कल उनकी एनिवर्सरी थी तो आप उस पर एक टैग लगा दीजिएगा eighteen years of happy married life. तो मैंने वैसा ही बना करके फिर से उन्हीं भैया के हाथ भेजा, जबकि मेरे भैया बोले कि मैम मैं अब इस केक को नहीं ले जाऊंगा, ये गिर जाएगा कहीं। वो मैंने कहा नहीं भैया, वो रास्ता खराब था, हो सकता है कुछ गड़बड़ हुई हो, ये सिंगल टायर का केक है और आप तो लेके जाते हो, डरिए मत, ये तो हमारा काम है, अगर हम ही डरने लगेंगे तो कैसा होगा, और अगर अभी गिर जाता है तो कोई बात नहीं, फिर समझ लेंगे कि किस्मत में है ही नहीं, हम उन्हें उनका पैसा दे देंगे और फिर बोल देंगे आप ले लीजिए, क्योंकि दूरी बहुत होती। तो खैर ठीक ठाक केक भैया लेके गए और उन्होंने बोला अभी आप देखिए केक को। तो उन्होंने जब देखा तो केक बहुत ही सही कंडीशन में था, एक्चुअली में सही कंडीशन में ही जाता है, उस रास्ते की वजह से वो डिसबैलेंस होके इस तरीके से ऐसे हो गया। हालांकि आपने देखा हो अगर तारामधु की रसोई पर, तो मैंने उस केक के बीच में डॉल्स भी डाले, बट हो जाता है इस तरीके के एक्सीडेंट्स केक्स के संग हो जाते हैं। तो ये मैं वीडियो बना नहीं रही थी क्योंकि मैं इसका छोटा सा पार्ट अपने तारामधु की रसोई के चैनल पर वीडियो के साथ पोस्ट कर चुकी थी, बट वहां मैं इतना नहीं बोल सकती, मैं अपनी बात अपने होम बेकर्स को नहीं बता सकती।
कि अगर आपके साथ ऐसा हो जाए फ्रेंड्स, आपके द्वारा भेजा हुआ केक कहीं गलती से आपके डिलीवरी बॉय के थ्रू या आप जिसके हाथ भेज रही हो उनके थ्रू या आप दे रही हैं वहां थ्रू गिर जाता है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है कि आप अपनी गलती को एक्सेप्ट ना करें। आप अपनी गलती एक्सेप्ट कीजिए, जानबूझ के नहीं किया, मैं क्यों चाहूंगी कि आपको ऐसा हो, और जो भी आप भरपाई उस समय उनको ऑफर कर सके कीजिए। चाहे आप उन्हें बोलिए कि मैं नेक्स्ट डे केक दे सकती हूँ, टाइम है तो उसी दिन मैं आपको दूसरा केक दे देती हूँ, या फिर आप उनका पैसा रिफंड कर सकते हैं पूरा का पूरा। देखिए गलती अगर आपसे हुई है तो भरना भी आपको ही होगा, और आपके थ्रू किसी के द्वारा हुई है तो भी आप ही जिम्मेवार हैं। तो इस तरीके के ट्रस्ट होना एक होम बेकर और कस्टमर के बीच में बहुत जरूरी है। अगर आप अपना ट्रस्ट दिखाएंगे तो देखिए सामने से भी एक पॉजिटिव वाइब और रेस्पॉन्स मिलेगा। यही मैं अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करती तो हो सकता है उनका भी मूड खराब होता और वो भी गलत मेरे बारे में सोचते। बाद में जब हमारी ये सारी बात हो गई तो उन्होंने मुझे जो एक हजार रुपया दिया था ना, बाद में बोला था कि सौ रुपया मैं बाद में दूंगी। नेक्स्ट डे उन्होंने मेरा वो सौ रुपया भी मुझे वापस किया, तो मैंने बोला इसकी जरूरत नहीं थी, आप नहीं भी देती तो चलता। तो बोली नहीं, ये हमारा उस दिन का cakeorder का है, ये हो गया है कंप्लीट, गिर गया कोई बात नहीं, उसका आपने नेक्स्ट दे दिया। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, कभी-कभी अच्छा ट्रस्ट अच्छे लोगों के संग बैठ के ही बनता है, और ये तब शुरू होता है जब आप अपना एक पॉजिटिव नेचर दूसरों को दिखाएंगे, और दिखाएंगे तो देखिए सामने पाएंगे भी। जो बोएंगे फ्रेंड्स वही हम काटेंगे। अगर गलत शिक्षा किसी को देंगे तो गलत ही पाएंगे, अच्छा करिए अच्छा पाएंगे, और बुरा करेंगे तो क्या पाएंगे वो आप खुद ही जानते हैं। तो मेरा नुकसान क्या हुआ क्या नहीं हुआ ये छोड़ दीजिए, क्योंकि इससे कुछ नहीं मिलने वाला। 500-700 रुपए का अगर नुकसान भी हो जाता है तो वो हम अपने किसी भी नेक्स्ट केक में कोई बात नहीं, भरपाई हो जाती है। और अगर आप इस ऐसे काम में जुड़े हैं तो हल्की फुल्की नुकसान की गुंजाइश आपको रखनी होगी। और ये सारा प्रॉफिट, जैसे आप मान लीजिए आप चार केक नेक्स्ट देते हैं, बीस-बीस परसेंट भी लेते हैं, तो वो मान लीजिए उसमें बैलेंस हो गया, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। जो मैंने किया फ्रेंड्स, आप मुझे जरूर बताइएगा क्या मैंने ठीक किया या इसके अलावा भी कोई और ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि जो मुझे उस समय ठीक लगा मैंने किया। बट अगर आप कुछ सजेस्ट करते हैं कि ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि आप भी होम बेकर्स हैं, आपके संग भी ऐसा कभी कुछ होता होगा, तो जरूर अपनी राय, अपने कमेंट्स मुझे दीजिएगा। और मेरे थ्रू ही, आपके थ्रू ही बहुत लोगों को ये जानकारी मिलेगी कि अगर होम बेकर्स के थ्रू ऐसे गड़बड़ काम हो जाए तो हम क्या-क्या इसके लिए उपाय कर सकते हैं। और आज ही उनका मैसेज आया था कि thank you so much Ruby ji, और मुझे तो अब ये स्टोरी सुनकर हंसी आती है। एक्चुअली मैंने उनसे उनका नाम पूछा था, क्योंकि उस दिन तो हमने बात कर ली, मैंने कहा आप अपना नाम तो बताइए, क्योंकि मैं ये वीडियो में बताना चाहूंगी, क्योंकि इससे बहुत लोगों को सीखने को मिलेगा। तो उन्होंने जब अपना नाम बताया, बोली मुझे उस दिन का कहानी सोच के ना हंसी आ रहा है रूबी जी। मैंने बोला जी मुझे भी आ रहा है, बट बहुत ही सही तरीके से आपने टैकल किया, बहुत ही पेशेंस के साथ मैंने टैकल किया, और हम इस स्टेज पर हैं कि आज हम अभी भी बात कर रहे हैं। उन्होंने बोला कि मेरी जो बेटी है की बेटी है उनका भी बर्थडे कभी आएगा तो क्या आप केक बनाएंगी? तो मैंने बोला जी जरूर बनाऊंगी, इस बार गड़बड़ नहीं होगी, ठीक से आप तक पहुंचाऊंगी। तो आई होप इस पूरे वाकया से आपको कुछ टिप्स, कुछ जानकारी मिली होगी कि गलती को एक्सेप्ट करने में कोई बुरी बात नहीं है, हो जाता है, हम भी इंसान है, भगवान तो है नहीं कि हमने कोई चीज परफेक्ट बनाई और वो बिल्कुल परफेक्ट एज इट इज चली जाए। बहुत बार ऐसा होता है कि हमने two tier three tier cake बनाए हैं और वो वहां जाके ध्वस्त हो जाते हैं, तो हमें ठीक भी करने जाना होता है अगर आसपास स्टेज होती है, या फिर हमें उनको बोलना पड़ता है कि भाई थोड़ा कम दे दीजिएगा क्योंकि ये दूरी बहुत थी। बट ऐसे पूरे इंसिडेंट्स में मैं यही कहूंगी कि अगर आप एक होम बेकर हैं, टू थ्री टायर केक्स आपके आते हैं, इस तरीके के ऑर्डर्स आते हैं, तो कोशिश कीजिए दूर के रास्ते में आप टायर वाले केक ना बनाएं, पहली चीज। लेकिन मजबूरी में कभी-कभी कस्टमर बोलता है कि नहीं मेरा तो पार्टी केक है, मुझे तो टू थ्री टायर चाहिए, तो कोशिश कीजिए उनको बोले कि आप खुद अपनी डिलीवरी खुद लेके जाइए। बट ऐसी भी कई स्टेज होती हैं कि वो लोग नहीं लेने आ पाते, तो ऐसी सिचुएशन में पे, बस पेपर या बैम्बू डोल्स को डाल करके अपने केक को अच्छे से सेट कीजिए। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि टू टायर केक्स को अलग-अलग टायर्स में रखें बोर्ड के साथ और फिर वहां उनको गाइड कर दें कि आपको इस तरीके से प्लेस करना है, जैसे मैंने अपने केक स्टैंड वाले और स्पेसर केक वाले में शेयर किया था। बट कभी ऐसी सिचुएशन हो जाए, डेकोरेशन ही ऐसी है कि आपको टू टायर के फॉर्म में ही केक बना कर देना है, तो भैया भगवान का नाम लीजिए, सही से पैकिंग कीजिए, सही रास्ता चुनिए, और अगर गड़बड़ है रास्ते में तो वहीं रुक जाइए। मैंने उन भैया को उस दिन यही बोला कि अगर आपको लग रहा है कि रास्ता गड़बड़ है, वहीं रुक जाइए, कोई और ऑप्शन देखिए, कोई गाड़ी वगैरह देखिए, क्योंकि ये गिर जाने से बहुत नुकसान हो जाता है। तो उस इंसिडेंट से मुझे, आपको, हम सबको एक अच्छा सा सबक मिला है कि ऐसी स्टेज को कैसे टैकल करना है। तो बस इस वीडियो को बनाने का यही एक मकसद था कि सब में मैं ये जानकारी दे सकूं। हर बार ये नहीं कि कुछ फ्रॉड और कुछ गलत ही ज्ञान देती हूँ मैं, ऐसा मुझे कमेंट में लिख करके आता है कि कभी हर बार आप बस यही ज्ञान देने आती हो। देखिए मेरे इस ज्ञान से अगर आपको कुछ सीख मिल जाती है तो बस ये ज्ञान देना बहुत अच्छी बात है। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और तारा मधु की रसोई पर इस वाले केक की वीडियो और जो नेक्स्ट मैंने उनको भेजा था वो वाली केक की वीडियो जरूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। चलिए कल मिलेंगे, बाय बाय, टेक केयर।